आप में से बहुत सारे दोस्तों की जो समझ है वो ये है कि आप ACTOR बनना चाहते हैं, लेकिन कभी आपने ये सोचा है कि ACTOR बनने के लिए कितनी मेहनत लगती है? देखिए, आप ACTOR बहुत आराम से बनने की राह पर चल सकते हैं। कहा जाए तो बहुत ही आसान डगर है, लेकिन उसको मुश्किल कौन करते हैं? वो आप ही करते हैं। उसको समझने की कोशिश कौन नहीं करते? वो आप नहीं करते। दरअसल बात यह होती है कि जब हम ACTOR बनने की राह पर चल पड़ते हैं तो हमारे पास एक ऐसे कुछ लोग नजर आते हैं कि वो ऐसे कर रहा है, वो ऐसे कर रहा है और मुझे भी ऐसा ही कुछ करना चाहिए, तभी मैं ACTOR बन सकता हूं। यानी कि वो फोटोज कराता है बहुत अच्छे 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 अच्छे, वो मॉडलिंग करता है बहुत अच्छे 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 अच्छे, मुझे भी करना चाहिए। बस यही एक परेशानी आ जाती है जब आप ACTOR बनने की राह चुन लेते हैं उस दौरान। यानी कि जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है आप वो चीज़ ना करने की बजाय कुछ और चीज़ करना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से आपका जो कहते ना है एक ग-, गाड़ी चल रही होती है, उस गाड़ी चलते वक्त ब्रेक लगते रहते हैं, यानी कि ऑयल ख़त्म होता रहता है। उस तरह की चीज़ें होना आपके एक्टिंग के करियर में भी शुरू हो जाता है। दरअसल ये एक बहुत ही सीधा-सीधा सिद्धांत है कि आपको जब ACTOR बनने के बारे में सोच लिया है तो आपको सीधे-सीधे चलना है, आपको इधर-उधर के बारे में सोचना ही नहीं है। लेकिन अगर आप सोचेंगे कि चकाचौंध वाली इस दुनिया में मुझे एंटर करना है, ग्लैमर बनना है, ग्लैमर इंडस्ट्री में अपना नाम बनाना है, तो मुझे ये करना होगा, मुझे वो करना होगा, मेरे को मॉडलिंग करनी होगी, मुझे बहुत बड़े-बड़े लिंक्स बनाने होंगे, मुझे बड़ी-बड़ी गाड़ियों में घूमना चाहिए, मुझे शानो शौकत में रहना चाहिए, दारू शराब मदरा का पान करना चाहिए, जो कि गलत है। दोस्तों, यकीन मानकर चलिए कि आप जब इन चीज़ों को करते हैं तो आपके दिमाग पर इफेक्ट पड़ता है। आपका साइकोलॉजिकल जो ब्रेन है वो डेवलप ना होने की वजह से भी बहुत बड़ी समस्या क्रिएट हो जाती है। शुरुआत के द-, दिनों में आपको कोई समस्या नहीं होने वाली है, लेकिन आगे आने वाले समय में जब आप देखेंगे तो आपका जो दिमाग, अभी मान लीजिए जब आपने शुरुआत करी उस वक्त जो एनर्जी थी आपका ACTOR बनने के लिए वो बहुत ज़बरदस्त थी, लेकिन एक समय के बाद जब आपने सोच लिया और उसके बाद आपने इन सब चीज़ों का सेवन करना शुरू कर दिया, आपने कुछ अलग राह चुन ली और आप वहाँ उसमें एंटर कर गए, आपने ग्लैमर को चुन लिया, तो बस वहीं पर आपका जो राह है वो थोड़ा सा दब जाती है। आपकी राह आसान नहीं रहती बल्कि बहुत मुश्किल हो जाती है। आप दोस्ती यारी में फंस जाते हैं, आप अपने कैरेक्टर्स में ध्यान कर, देना कम कर देते हैं, आप एक्टिंग पर काम करना कम कर देते हैं, आप अपने क्राफ्ट को भूल जाते हैं। जो क्राफ्ट एक्टिंग की होती है उसको आप स्वतः ही नष्ट कर देते हैं, कहा जाए तो आप उस पर काम ही करना बंद कर देते हैं।
जो सबसे घातक है और कहा जाए प्रैक्टिस मेक्स यू परफेक्ट। चलिए, परफेक्ट नाम की कोई चीज़ नहीं होती, लेकिन फिर भी कहा जाए तो आपके अंदर एक जो परफेक्शन की चीज़ हो सकती थी, जिस चीज़ के लिए आप आए थे इस इंडस्ट्री में, वो आपने स्वयं ही गंवा दी। बस यहीं से आपका पतन होना शुरू हो जाता है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको यही सचेत करना चाहता हूं कि यदि आप actor बनना चाहते हैं तो आपको बिल्कुल सीधे-सीधे चलना चाहिए, ना कि इधर-उधर की बातों में लगना चाहिए। आपको अपने खुद की एक रणनीति तैयार करनी होगी, उस रणनीति पर ही आपको चलना होगा और वही रणनीति आपको actor बनाएगी। यकीनन आप इस बात को समझ गए होंगे। समझ गए हैं तो मेरे ख्याल से इस वीडियो का मकसद भी पूरा हो गया है। अगर आपको समझ आ गया है और वीडियो का मतलब समझ आ गया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे बहुत सारे दोस्त हैं जो, अ, मदरा, शराब, इन चीज़ों में फंस जाते हैं अपने काम को करने की वजह। ठीक है, तो एक बार सब मिलकर बोल दीजिए, हे Bollywood.